दोस्तों, बॉलीवुड के काले कारनामों के बारे में तो आपने अक्सर ही सुना होगा कि किस तरह बड़े-बड़े डायरेक्टर्स रोल देने के चक्कर में लोगों की इज्जत के साथ खेलते हैं। शरीफ दिखने वाले एक्टर्स पर्दे के पीछे नशे में धुत रहते हैं और ना जाने क्या-क्या। लेकिन आज हम पूरे बॉलीवुड के बारे में बात नहीं करेंगे। हम सदी के महानायक amitabh bachchan और उनके परिवार की पोल खोलने वाले हैं। जी हाँ, आज हम आपको amitabh bachchan से जुड़ी कुछ ऐसी खुफिया बातें ही बताने वाले हैं जिसे सुनकर आप पक्का हैरत में पड़ जाएंगे। बस हमारे साथ इसी तरह बने रहिए वीडियो के एंड तक। amitabh bachchan की बेटी की सच्चाई। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि amitabh bachchan की बेटी shweta bachchan अपने ससुराल में क्यों नहीं दिखती? क्या आपने कभी उन्हें अपने पति के साथ देखा है? बहुत ही कम ऐसी तस्वीरें हैं जिनमें shweta bachchan और उनके पति निखिल नंदा साथ नजर आते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये दोनों साथ रहते ही नहीं हैं। जी हाँ, श्वेता अपने ससुराल से अलग रहती है। कहा तो ये भी जाता है कि इनका अपने पति से तलाक हो चुका है, लेकिन श्वेता इस बात को सबके सामने नहीं लाना चाहती, इसीलिए उन्होंने अपने ससुराल और पति दोनों से दूरियां बना ली। दोस्तों, श्वेता ने मात्र 23 साल की उम्र में अपनी बेटी नव्या को जन्म दिया था और हाल ही में उनकी एक वीडियो बहुत ही ज्यादा वायरल हुई जिसमें ये पार्टी से निकल रही थी और उस वक्त ये काफी ज्यादा नशे में धुत थी। इन्होंने इतना ज्यादा नशा कर रखा था कि ये खुद से चल भी नहीं पा रही थी। लगता है इसीलिए पार्लियामेंट में jaya bachchan ने कहा था कि बॉलीवुड में कोई गलत काम नहीं करता, कोई नशा नहीं करता, क्योंकि शायद उन्हें अपनी बेटी की करतूतें नहीं पता होंगी। और क्या पता shweta bachchan के इसी खुले मिजाज की वजह से ही उनका तलाक हुआ हो, जिसे आज पूरी दुनिया से छुपाया जा रहा है। amitabh bachchan और aishwarya rai का क्या रिश्ता है? दोस्तों, ये तो बहुत बड़ा सवाल है। और क्या आपको मालूम है कि हम इस बारे में क्यों बात कर रहे हैं? असल में कई सारे लोगों का कहना है कि amitabh bachchan और aishwarya rai एक दूसरे को बहुत लंबे समय से जानते थे। इसी वजह से amitabh bachchan aishwarya rai को अपनी बहू के रूप में नहीं देखना चाहते थे, क्योंकि उन्हें aishwarya rai के कई सारे ऐसे राज पता थे जिनको aishwarya rai ने पूरी दुनिया से छुपा रखा था। कई लोगों का तो ये भी मानना है कि aishwarya rai amitabh bachchan के काफी करीब थी। हालांकि इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो हमें नहीं पता, लेकिन हाँ, ये बात जरूर है कि जिस तरह aishwarya rai amitabh bachchan के साथ खुलकर रहती हैं, उतना तो शायद उनके खुद के बच्चे भी नहीं रहते हैं। कजरारे कजरारे तेरे कारे कारे नैना, ये वाला गाना तो शायद ही कोई होगा जिसने ना सुना हो। जी हाँ, जब ये गाना आया था तो बहुत ही ज्यादा हिट हुआ था, क्योंकि इस गाने में aishwarya rai, अभिषेक बच्चन और amitabh bachchan ने साथ ठुमके लगाए थे।
हालांकि उस वक्त किसी को भी पता नहीं था कि aishwarya rai बच्चन परिवार की बहू बनने वाली है। यहाँ तक कि amitabh bachchan भी ये बात नहीं जानते थे, वरना वो aishwarya rai के साथ इस तरह का गाना क्यों करते। jaya bachchan को नहीं पसंद है aishwarya rai. दोस्तों, ये बात सामने आई है कि amitabh bachchan के घर में काफी खटपट चलती रहती है। उनके घर में भी सास बहू की तूतू मैं मैं जारी रहती है। कई लोग तो ये भी कहते हैं कि दोनों एक दूसरे के साथ में रहना पसंद नहीं करती। jaya bachchan को कभी भी aishwarya rai पसंद नहीं थी। वो जानती थी कि aishwarya rai और सलमान खान के बीच कितनी नजदीकी के रिश्ते थे। वो जानती थी कि ऐश्वर्या अभिषेक से काफी ज्यादा पॉपुलर है और टैलेंटेड और खूबसूरत भी है। शुरुआत में तो jaya bachchan को लग रहा था कि aishwarya rai ने बच्चन खानदान के साथ रिश्ता जोड़ने के लिए अभिषेक से शादी की है, क्योंकि उस वक्त उनका करियर डूब रहा था। सलमान खान के साथ रिश्ते की वजह से कोई भी उनका हाथ नहीं थामना चाहता था, क्योंकि हर कोई सलमान खान से डरता था। अब धीरे-धीरे दोनों सास बहू की ये खटपट कम हो रही है। हालांकि कई बार इसके परिणाम भी देखने को मिलते हैं, जहां इंटरव्यू वगैरह में अगर कोई aishwarya rai से सलमान के बारे में कुछ पूछ ले तो jaya bachchan गुस्से से आग बबूला हो जाती है। amitabh bachchan ने करी बी ग्रेड की फिल्में। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आपको ये बात शायद पता नहीं होगी कि amitabh bachchan ने बी ग्रेड की फिल्में भी कर रखी हैं। जब amitabh bachchan कर्ज में पूरी तरीके से डूब चुके थे तो उनके पास करने के लिए कोई भी काम नहीं था। उनका पूरा करियर डूबता चला जा रहा था और घर में बिल्कुल भी पैसे नहीं थे। तब ना चाहते हुए भी amitabh bachchan को बी ग्रेड की फिल्में करनी पड़ी। फाइनेंशियल क्राइसिस को कम करने के लिए amitabh bachchan ने बूम नाम की फिल्म में काम किया, जिसमें कैटरीना कैफ भी थी। कहा जाता है कि इस फिल्म को करने के लिए amitabh bachchan को अच्छे खासे पैसे मिले थे। इसके बाद ही amitabh bachchan को टेलीविजन का काम मिला और कौन बनेगा करोड़पति करने के बाद amitabh bachchan के हालात सुधरने लगे। उससे पहले तो amitabh bachchan की हालत इतनी खस्ता हो गई थी कि पूछो मत। shweta bachchan और aishwarya rai bachchan के बीच की लड़ाई। दोस्तों, ये बात शायद ही किसी से छुपी होगी कि shweta bachchan और aishwarya rai bachchan एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं करती। लेकिन क्या आप जानते हैं इसके पीछे की वजह क्या है? अभिषेक बच्चन की पहली गर्लफ्रेंड करिश्मा कपूर, जिसे shweta bachchan बहुत पसंद करती थी, उनका मानना था कि करिश्मा ही अभिषेक के लिए बेस्ट थी, लेकिन aishwarya rai बीच में आ गई। श्वेता को तो ये भी लगता है कि aishwarya rai अभिषेक को परेशान करती है, वो अभिषेक से नहीं बल्कि घर के पैसों से प्यार करती है। और दोस्तों, आपको aishwarya rai और रणबीर कपूर की फिल्म ए दिल है मुश्किल तो याद ही होगी, जिसमें aishwarya rai ने रणबीर कपूर के साथ काफी एक्सट्रीम सीन किए थे।
दोनों के बीच में काफी रोमांटिक सीन्स हुए थे। परिवार का मानना है कि इस तरह की फिल्म aishwarya rai को करने की कोई जरूरत नहीं थी। aishwarya rai को अब ये सब नहीं करना चाहिए था, लेकिन aishwarya rai फिल्मी दुनिया में अपना कमबैक चाहती थी और इसीलिए उन्होंने इस तरह के काम को किया जिससे बच्चन परिवार काफी नाराज हुआ। अब दोस्तों आप कुछ भी कहें, लेकिन बच्चन परिवार के बीच चलने वाली अनबन साफ नजर आ जाती है, क्योंकि तभी तो aishwarya rai ज्यादातर अपनी बेटी के साथ नजर आती हैं और अभिषेक बच्चन के साथ कम। यही सब कारण है कि shweta bachchan aishwarya rai को ज्यादा पसंद नहीं करती। खैर, बड़े घरों में ये सब बातें बिल्कुल आम हैं कि लोग एक ही घर में रहकर मीलों दूर रहते हैं और किसी को किसी से कोई मतलब नहीं होता। क्या amitabh bachchan का चक्कर था aishwarya rai के साथ? दोस्तों, ये बच्चन परिवार की सबसे विवादित बात है और लोगों का सबसे आम प्रश्न। कई सारे लोगों का कहना है कि amitabh bachchan का चक्र aishwarya rai के साथ था। इसके बारे में लोग तरह-तरह की बातें करते हैं और ये चक्कर अभिषेक बच्चन और aishwarya rai की शादी से पहले चल रहा था। कई लोगों का कहना है कि बॉलीवुड में काम पाने के लिए aishwarya rai ने amitabh bachchan का सहारा लिया। अब बॉलीवुड में कोई भी किसी की मदद कैसे करता है ये तो आप सभी को मालूम ही होगा। उस मदद के क्या मायने होते हैं ये आप सब अच्छी तरीके से जानते हैं। इन दोनों ससुर और बहू के बीच के रिश्ते को लेकर कई बातें सामने आ चुकी हैं, जिस पर कई सारे आर्टिकल भी छापे गए हैं, लेकिन इन बातों को हर बार की तरह दबा दिया जाता है। अब इन बातों का सच्चाई से रिश्ता क्या है, ये बात सच है या नहीं, ये तो हम आपको नहीं बता सकते, लेकिन हम आपको इतना जरूर कहेंगे कि बॉलीवुड के बाकी सभी खानदान की तरह बच्चन परिवार में भी काफी कुछ गोलमाल है जिसे छुपाने की कोशिश करी जाती है, लेकिन सच लोगों के सामने आ ही जाता है। तो दोस्तों, ये था बच्चन परिवार का काला चिट्ठा, जिसके बारे में आपका क्या ख्याल है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर से बताएं। यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें। आगे भी ऐसे वीडियोस लगातार देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बेल आइकन को जरूर से दबाएं। कमेंट बॉक्स में ये लिख करके जरूर से बताएं कि आपका फेवरेट हीरो कौन है। जल्द मुलाकात होगी आपसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।